Welcome back to our channel the Bong Backpackers in UK. पिछले वीडियो में आपने देखा था edinburgh सिटी एंड edinburgh में बहुत सारे जगह, और इस वीडियो में आपको लेके चलेंगे scotland का हाईलैंड टूर। ये है scotland एपिसोड 5 और हम लोग West Highland tour करेंगे Rabbie's travel कंपनी के साथ। 4 डेज का टूर है, चलिए चलते हैं।
Up in the centre of the Highlands. So we've got loads of time. There'll be a lot of time off the bus as well throughout this 4 days. We should get into Fort William really once it gets dark. It'll just be, we'll get in, we'll get you guys dropped off at your accommodation. Okay.
Highland tour पे जाने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Rabbie's का हाईलैंड टूर हम लोग का edinburgh कोच स्टेशन से स्टार्ट हुआ और fort William तक ही था फर्स्ट डे। और यही रास्ते पे जाते हुए जो भी फेमस जगह है सब दिखाते हुए जाता है, ये Rabbie's का खासियत है। ये जगह का नाम है Firth of Forth, इसलिए ये ब्रिज का नाम है Forth Bridge. ये एक फेमस ब्रिज है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और ये ब्रिज का खासियत है इसका स्ट्रक्चर। और ये एक रेलवे ब्रिज है जो लंदन और एबरडीन को कनेक्ट करता है। ये है क्वींस फेरी क्रॉसिंग, जो एक M90 motorway है। ये ब्रिज के थ्रू साउथ क्वींस फेरी और नॉर्थ क्वींस फेरी कनेक्ट होता है। हम लोग सोच रहे थे कि Forth Bridge कैसे देखने जाए, बट Rabbie's के थ्रू वो पॉसिबल हो गया। अभी हम लोग आ गए हैं kelpies में।
बहुत सुंदर है।
ये The Helix Park is the home of the Kelpies, the largest equine sculpture in the world. The Kelpies दुनिया में सबसे बड़ा घोड़ों का स्टैचू जो है वो यही है। रियल लाइफ में दो हॉर्स थे, ड्यूक एंड बैरन, उनके ऊपर ही बेस करके ये दो हॉर्स का स्कल्पचर बनाया गया था। एंड्रयू स्कॉट ने बनाया था। और ये एक स्कल्पचर का हाइट जो है वो 100 फीट है और जो वेट है ये 300 टन से भी ज़्यादा है। स्कॉटिश इंडस्ट्री एंड इकोनॉमी में हॉर्स का जो इम्पोर्टेंस है वही ये दोनों स्कल्पचर रिप्रेजेंट करता है।
एक चीज़ नोटिस करिए, ये दोनों हॉर्स में से एक हॉर्स नीचे के साइड में देख रहा है और दूसरा हॉर्स ऊपर के साइड देख रहा है। इतना ठंड है <laughs> तो ये है मौका।
हम लोग मौका ये पकड़ो।
Thank you. और अभी केल्पीस के सामने ठंड को एंजॉय करते हुए
Yes.
Cheers. यहाँ पे बर्फ इकट्ठा करके रखे है कि स्लिप ना करे। सीरियसली बहुत टेस्टी है कॉफी। मेरे पीछे छोटा केल्पीस और इधर बड़ा केल्पीस। अभी हम लोग जा रहे हैं स्टार्लिंग कासल। scotland में जितना भी कासल्स है उनमें से एक इम्पॉर्टेंट कासल है। और ये जो नीचे देख रहे हैं ये जगह कासल का गार्डन था। और बट अभी हम लोग कासल के अंदर तो नहीं जाएंगे, बस कासल के बाहर व्यूज़ जो है वो सब देख के फिर नेक्स्ट डेस्टिनेशन जाएंगे। ये स्टार्लिंग कैसल भी आपका वॉल्केनो रॉक के ऊपर बना हुआ है, लेकिन ये हमारे जो रैबिस का ड्राइवर का गाइड, उन्होंने कहा कि ये edinburgh कैसल से फार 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 बेटर है और यहाँ से व्यू ऑसम। ये है कैसल टिकट काउंटर।
Winter में हाईलैंड टूर का एक अलग ही मज़ा है। आप जहाँ भी देखेंगे वहाँ पे ही बर्फ़ और बर्फ़ देखने को मिलेगा, और जो आपको समर में नहीं मिलेगा। तो मुझे तो विंटर ही अच्छा लगा scotland घूमने के लिए। ये जगह का नाम है कैलेंडर। यहाँ पे स्टॉप दिया है, लगभग 1 आवर का स्टॉप है। तो यहाँ पे लंच के लिए टाइम देते हैं glencoe जाने से पहले। ये है hunter chicken with salad and chips, और ये सूप ऑफ the day जिसको बोलते हैं lentil and with bread and sauce. Scotland में टोटल 30,000 से भी ज़्यादा लॉक्स हैं। लॉक मतलब lake, but Scottish people lake बोलना नहीं पसंद करते हैं और ना ही सुनना, तो यहाँ पे लॉक बोलते हैं। और उनमें से ही एक लॉक में अभी हम लोग जा रहे हैं।
Yeah.
James Bond Skyfall shooting place.
I would see the next stop. The next one.
Drone चलाने का मौका मिला है glencoe में। यहाँ का हाईएस्ट माउंटेन है वो।
Harry Potter Hogwarts Express bridge, Glenfinnan viaduct. Awesome awesome जगह है। अभी एक्सप्रेस नहीं दिखेगा और विंटर है और शायद सुबह में मॉर्निंग में चलता है, लेकिन विंटर में नहीं, शायद समर में चलता है। हॉगवर्ट्स एक्सप्रेस का अगर आपको एक्सपीरियंस लेना है तो आपको एटलीस्ट 3-4 महीने पहले आपको बुकिंग करना पड़ेगा, क्योंकि पूरा एकदम फुल हो जाता है। और ये ट्रेन का दो टाइप का एक्सपीरियंस आप ले सकते हैं, एक है फर्स्ट क्लास और एक है स्टैंडर्ड। जो स्टैंडर्ड है उसका जो प्राइस है पर पर्सन 65 पाउंड, और अगर फर्स्ट क्लास लेना चाहते हैं तो वो 98 पाउंड्स का होता है। जब आप टिकट बुक करेंगे बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, वो सब आप बुक कर सकते हैं। और ये जो टाइमिंग है मार्च के एंड से शुरू होता है और अक्टूबर के एंड तक चलता है। बीच में आपका 2 शिफ्ट में ट्रेन चलता है, मॉर्निंग एंड आफ्टरनून। आप कोई भी एक बुक कर सकते हैं, लेकिन आपको एटलीस्ट बहुत पहले बुकिंग करना पड़ेगा, नहीं क्योंकि ये सब बुक हो जाता है, फुल हो जाता है। अलेक्जेंडर होटल रैबिस के थ्रू ही बुक किए थे। देखते हैं रूम क्या है इसका। वाह, ये हमारा fort william का होटल है। That's the bathroom. ये वाइट वाइट जो है वो स्नो है। ये आपका fort william का हाई स्ट्रीट है और फुल पूरा एकदम पूरा बर्फ बर्फ चारों ओर। और अभी 6 बज रहे हैं और मतलब बहुत कम गिने चुने लोग दिखेंगे आपको यहाँ। शॉप सारे बंद हो गए और वो भी ये नहीं कि आज सैटरडे संडे है, आज मंडे है, कुछ भी खुला नहीं है। हमारा होटल अलेक्जेंडर चर्च के ठीक पास।
Rabbies के साथ scotland का हाईलैंड टूर का आज का डे 1 था। अभी भी 3 दिन बाकी है और बहुत सारे खूबसूरत से जगह पे आपको लेके जाएंगे scotland का, और वो देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye.